अब जो वीडियो हम देख रहे हैं इसमें हमें binary search tree यहां पे दिया हुआ है और हमसे कहा गया है कि इसका in order traversal निकालिए देखिए बहुत important topic है यह binary search tree का in order traversal से बहुत important conclusion निकलता है और उससे आप देखोगे इतनी सारी आपकी problems all हो जाएंगी and especially यह topic जो है मैं अभी तब केवल इसी के लिए ही पढ़ा रहा था तो इतना important है यह तो आईए सबसे पहले इसका in order traversal देखते हैं in order traversal में क्या होता है आपको पता है हम second time जब हम traverse करते हैं वो हम लिखते हैं right तो सबसे पहले मैं यहां पर क्या करता हूँ इसकी leaf notes यहां पर और इसके बाद शुरुवात हमने यहां पर 30 से की है सबसे first time encounter हुआ फिर हम 20 पे है 20 सबसे first time हुआ then हम 5 पे गए 5 से फिर हम इसकी leaf note पे गए क्योंकि यह empty है उसके दोबार 5 पे है henceforth हम यहां पर 5 पे second time आ रहे हैं तो इसलिए हमने traversal में 5 लिख दिया इसके बाद इसके right hand side में गए फिर वापस 5 पे आए इसके बाद वापस 20 पे जाएंगे 22nd time traverse हुआ इसलिए मैंने यहां पे 20 लिख दिया इसके बाद इसके right child पे आए 25 पे आए 25 पे पे उपर गए इसके बाद 30 पे गए 30 क्योंकि आपका क्या है 30 आपका है second time traverse हुआ इसलिए मैंने यहां पे 30 लिख दिया इसके बाद इसके right child पे आए 45 पे इसको अभी नहीं लिखेंगे फिर 35 पे आए 35 के leaf note पे गए leaf note से वहापस 35 पे गए 35 second time हुआ इसलिए मैंने 35 पे लिखा 35 पे पहुँचने के बाद फिर मैं इसके right side पे गया right side से वहापस 35 पे आए उसके 45 पे गया 45 आपका second time हुआ इसलिए मैंने 45 को लिखा इसके बाद मैं यहां पे आपका क्या पे आ रहा हूँ 50 की तरफ आ गया 50 आपका first time हुआ इसके leaf note पे गया left वाली पे फिर यहां से वहापस leaf note से 50 की तरफ आए 50 आपका second time आपका traverse हुआ निकला this is the in order traversal of a binary search tree अब जो सबसे important conclusion मैं आपको यहां पे पता रहा हूँ वो यह है कि in order traversal of a binary search tree will be always in an ascending order आपको एक ascending order में मिलेगा आप देख सकते हो ठीक है 5 20 25 30 it will be always sorted यह आपको हमेशा sorted मिलेगा and that will be in an ascending order तो next time onwards next time onwards अगर आपको binary tree यहां पे दिया हुआ है let's say for example आपको यहां पे दिया हुआ है 50 10 40 ठीक है यह हम से कहा गया है कि यह हमारा क्या है यह pre-order है this is a pre-order of a binary search tree this is pre-order of a binary search tree और हम से कहा गया है कि आप इसका post order निकाले अगर हम से कहा गया है इसका post order निकाले को कहा गया है तो आप assume कर लीजे because यह binary search tree है that means इसका जो in order होगा वो क्या होगा हमारा वो sorted होगा in an ascending order that means simple आप यहां पे लिख सकते हो 10 40 और 50 this will be the in order यह आपको pre-order मिल गया यह आपको in order मिल गया अब आप इससे tree बनाई है और उसके post order निकाल सकते है ठीक है यही question बार-बार gate में हमेशा पूछा गया है simple आपको pre-order दिया जाता है या तो post order दे देंगे और आपसे कह देंगे कि यह जो tree है वो binary search tree है तो यह आपको खुद conclude करना है कि binary search tree का जो in order traversal है वो आपका ascending order में आएगा ठीक है अब यहाँ ही देखो यह इतनी ताम चांग करने के मुझे जरुवत ही नहीं थी simple मैं यहाँ पे लिख सकता था 5, 20, 25, then 30, then 35, 45, and 50 यह इसका in order traversal होगा यह सब मुझे note की करने के जरुवत ही नहीं थी तो आईए इसकी उपर और problems देखते हैं और उसके बाद हम बड़ी असानी से इस चीज़ों को हम कर सकते हैं